जोगर्फी का 25 questions लेते हैं ताकि आसानी रहे इसमें कुछ questions छूट गये थे पिछली बार में उसी को पूरा कर दे रहे हैं ठीक है देखिए शुरू करते हैं पहला question है बाकि जो लोग लेना चाहते हैं फूल लेंक टेस्ट ऊपर यहां पर लिंक है और जो यह नंबर है इससे पर मैसेज करना पड़ेगा वार सिर्प ठीक है बाला question है कि which of the following set of cities is located on the reference longitude for Indian standard time क्यों जानते हैं कि आप लोग एकदम अच्छी तरीके से काकिनाडा पॉंडिचेरी ठीक चलिए अगे अगला question है क्या कि मैं एक मुहर लाइन डेमेकरेट्स दे बाउन्डरी बिट्मिन किसी बाउन्डरी खीचती है तो आपको जागे इंडिया और चाइना के बीच अगला question है कि the northern part of the west cost is known as किसके लिए जाना जाता है आपका third का हो जाएगा आपका conquer के नाम से जाना जाता है the conquer cost stretch between किसके बीच में कियो है conquer आपको हो जाएगा fourth का A हो जाएगा गवायन कोचीन के बीच बीच है यह देखिए यहाँ पर ऐसे है आपका है यहीं पर आपका इधर वाला history के बात कर रहा है यहाँ नेक्स्ट है कि the eastern cost is Indian known as जो eastern है means पूर् आपको जाएगा कोरुमंडल कोस्ट किसने कोरुमंडल कोस्ट ठीक है चलिए नेक्स्ट है कि which of the following is the capital of the union territory of दादर एन नागर हवेली क्यों जाएगा आपका capital पूछा जा रहा है नापका जाएगा 6 का D सिलवासा अब यहाल है में सब्सक्राइब को दो जो union territory उनको मिला कर एक कर दिया गया है ठीक है अब टोटल हो गया है आठ और जो 28 है इस्टेट हमारे इंडिया ने है ठीक है तो ओ जो दोनों को एड किया गया है कौन कौन से इस्टेट है इंगें टेरी थी है उसका नाम हमें आप कमेंट बाक्स में बताईएगा ठीक है नेक्स्ट है अगला कोस्टन है कि कांचिपूरम इस विच आफ दी फालोइं फालोइं इस्टेट फालोइं इस्टेट खेट विच आफ जहाए कंचिपूरम क्यों जागा एंसर सेवंत को जागा सी तमिलनाडू को जो जो गया है आप लोग जो जूर ना चाहते है ऊपर है नबर इस वह और करके मैं वज़ दीजिया हम आपको प्रोसेस बता देंगे कैसे क्या कर अगला कोश्चन है, which one of the following groups of Indians state had common frontier with Bhutan, क्या हो जाएगा answer, देखिए, काफी important question है, कराई कि कौन से है group जो common frontier with Bhutan के साथ लगा हुआ है, अब को जाएगा 9th नमर को जाएगा C, जाएगा अगुना अंतर परदेश, अस्रम, सिक्किम and वेस्ट पंगाल है, ठीक है, चली, अगला question लक्षदीफ, Iceland are the product of, किसका है product, देखिए, तेन काउजागा अपका D, reef formation, कोरल रीफ होता न, वह यह, उसी पर बनाए हुआ, अगला question, match following करना है, match following करना है, कैसे होगा match following, देखिए, answer क्या है, अपका हो, हो जो है किस समन्ध है, आपका जारखंट से समन्ध है, जंजाती बैगा, बैगा कहा है आपका, 36 गड़ कहा है, कुकी, कुकी कहा है आपका, फो नगलेंड कहा है, और भूटी आजन जाती कहां कि है, सिक्किम कि है, यह आपको लोगों कर रहा, तो आपको नमबर कहा हो जाएगा C, चिक है, यहाँ देखे रहे हैं, questions, आसान और important है, आप कु कोई भी problem नहीं होगे, अपनों को, जी यह मतलब होता है, कि general awareness, मतलब सामानने जानकारी, ठीक है, इसमें कोई नहीं catering कि इतना current ही आएगा, इतना अपका GS portion आएगा, GS portion का कुछ हिस्सा आता है, current हिस्सा का weightage ज्यादा रहता है, बस एध्यान दीजेगा, ठीक है, यह मैं ratio क बात करूँगा, तो 3 ratio लगबग 2 का, या तो हमें कहते हैं, 60% current आएगा, 40% GS आजाएगा, यह सभी मिला के देते हैं, क्यों GS नहीं आता है, GA में, general awareness, सामाने जनकारी, इस आपके आसपास क्या हो रहा है, यह सभी पता होने चाहिए, बस इसी यही मतलब है, GA का, ठीक है, इस में निशित रहे है, सभी आते हैं, जो करवाया जा रहा है, अगला question, इंडिया, इंडिया lies in the hemisphere, क्या अपका, 13 नमर के, क्या हो जाएगा answer, सीधे-सीधे answer है, यहाँ पे, northern and eastern, चीक है, अगला question, which of the following city is light to the western most latitude, अपको जाएगा 14 नमर का answer, क्या हो जाएगा, A, जाएपूर अगला question, which one of the following sequences in the ascending order of their geographical size incorrect, कौन से आपका है, 15 नमर का हो जाएगा, ascending order के बात करा, ध्यान दीजेगा, B हो जाएगा, जारकन, फिर west नमकाल, फिर तमिलानों, फिर 36 गड़ है, यहाँ आपको जाएगा, ascending order में, ascending में शोता है, बाधते करमें, पले छोटा, फिर उस्ते बड़, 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 अगला question है, which of the following towns is located, इस्टर्न मोस्ट, क्या हो जाएगा, 17 नमर का हो जाएगा, यहाँ आपो जाएगा, D, जाएगा, D डिब्रुगड या डिब्रुगड अगला कुस्टन है which of the following towns is located at sternmost क्या होजाएगा आपका 17 नमर का होजाएगा B होजाएगा जमसेदपूर ठीक है अगला कुस्टन है कि among the following cities to the topic of cancer आपका होजाएगा 18 नमर का होजाएगा 18 नमर का होजाएगा B कोलकाता ठीक है अगला कुस्टन next है कि which among the following is the smallest state area wise area wise सबसे smallest state का है तो नागलेंड आप सब लोग जानते हैं नीचे की बात के इन सब में बात करा आल उबर के नहीं बात करा है ध्यान दीजेगा आल उबर में नागलेंड नहीं है आल उबर में कोन है आप खुद बताईए लेकिन जो हाँ चारों है इन सब में सबसे चुटा कोन है तो नागलेंड है यह आप जान लिजेगा विच वन आप दी फालोईं इस्टेट डज नाट फॉर्म बार्डर विट बांगलादेश कोन बांगलादेश के साथ बार्डर नहीं करता है अगला कोश्चन है कि वेस्ट बंगाल है कितने फॉरेंड कंट्री के या विदेशी सीमा के साथ अपना लाइन टेच करता है कौन कोन है कमेंट बाक्स बताइए अगला है अगला कोश्चन कि इंडियन श्वेरेंटी इन अप्टू डैस नॉटिकल मिल कितने नॉटिकल मिल तक हम लोग अपना हाधिकार जमा सकते हैं अगला कोश्चन है माउंट एवरेष्ट इंडिया में नहीं है बाकी आपका तीन है इंडिया में तक हो जागा जो अनपूरा जो है अपका इंडिया में नहीं है बाकी नंदा देवी है माउंट कामेत है और कंचंचंगा भी है इंडिया में चली एर आप लोग का 25 कोस्चन्स जो की बहुत इंपोर्टन था जो लोग नहीं जुड़े हैं अभी भी पेट गुरूप से जो टेक्सीरीज नही टेस्ट है मैं गरंटी देता हूं कि मुझे से जो मैं बताया हूं उससे ज्यादा टफ आपका एक्जाम नहीं होगा टेक्स्ट दिये ठीक है जो लेना चाहते हैं जरूर काल करें धन्यवाद